Hello good evening everyone, मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा ENGLISH SUTRAA में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? और जैसा कि आप लोग मेरे पीछे यहाँ पर ये लगा हुआ देख रहे होंगे UP TGT PGT EXAM KAB TAK, और इसके अलावा MCQS on WORDSWORTH KEATS SHELLEY। तो पहले मैं आप लोगों को इसी के बारे में बता दूँ। यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा है ये न्यूज़ है, न्यूज़पेपर में जो आई है, और ये जो न्यूज़ है वो मेरठ की ही है। तो मेरठ की न्यूज़ है और आपको पता है होगा, नहीं पता जिनको मैं बता दूं, मैं भी मेरठ की ही हूँ। तो ये जो है यहाँ देखिए, ये मेरठ की न्यूज़ जो है ये लिखी हुई है, और मैं आपको इसमें बताना चाहूँगी कि मेरठ की न्यूज़ है और इसमें ये लिखा हुआ है कि जो इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग के सदस्य डॉक्टर हरेंद्र कुमार राय ने कहा कि माध्यमिक स्कूलों में टीजीटी पीजीटी शिक्षकों की भर्ती परीक्षा जनवरी तक कराने की तैयारी है। परीक्षा केंद्रों की उपलब्धता नहीं होने पर इन परीक्षाओं को बोर्ड परीक्षा के बाद कराया जाएगा। उत्तर प्रदेश प्रधानाचार्य परिषद की शनिवार को एमआईटी इंस्टीट्यूट में हुई मंडलीय शैक्षिक उन्नयन विचार संगोष्ठी में पहुंचे डॉक्टर हरेंद्र ने बातचीत में कहा कि प्रदेश में शिक्षकों के खाली पदों को भरने के लिए शिक्षा आयोग पूरी तैयारी कर रहा है। ये इसमें लिखा हुआ है। तो बेसिकली जो इसमें मेन मेन चीज़ है वो ये है कि क्या टीजीटी पीजीटी का एग्जाम जनवरी तक हो सकता है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि दिसंबर में भी बात आ रही थी, कुछ लोग ये कह रहे थे कि कुछ नहीं होने का इस एग्जाम का, कुछ है ये नहीं है वो नहीं है। देखिए एग्जाम तो ये होकर रहेगा, पुराने पैटर्न पे होगा, लास्ट वैकेंसी है जो पुराने पैटर्न पे है, उसके बाद तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो ही रही है। पहली बात तो यह एग्ज़ाम ये आ, होना है, लेकिन जो मुझे लग रहा है कि वो ये एग्ज़ाम जो है शायद बोर्ड के एग्ज़ाम्स के बाद होगा, मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हो सकते हैं। हो सकता है जनवरी में हो जाए और हो सकता है, क्योंकि ये एग्ज़ाम भी उसी तरीके से होगा जैसे कि अभी जो आपको पता होगा उत्तर प्रदेश जो पुलिस का एग्ज़ाम हुआ था कांस्टेबल वाला, तो जिसमें पाँच दिन एग्ज़ाम हुआ, सुबह शाम की मीटिंग में हुआ। हालांकि इसमें इतने कैंडिडेट्स नहीं हैं जितने पुलिस वाली भर्ती में थे, लेकिन जो गाइडलाइंस चेंज हुई हैं कि पूरा जो पहले जो चीज़ें नहीं थी वो सारी हैं कि बायोमेट्रिक भी है और ये सब है, तो हर बड़ी परीक्षा के लिए अब ये गाइडलाइंस करी गई हैं। तो उसके लिए केंद्रों के, के को तक सूचना पहुंचाना, सारा इंतजाम करना, जैसे जब पुलिस वाला एग्ज़ाम होना था तो उसकी सूचना जो है वो डेढ़ महीना पहले आ गई थी, कि एक महीना पहले आ गई, क्योंकि फरवरी में हुआ था, फिर वो आउट हो गया था, तो उसके बाद जो है वो अब अगस्त में जो है वो एग्ज़ाम हुआ था, पाँच दिन एग्ज़ाम हुआ था वो, और उसके बाद सुबह शाम सुबह शाम की मीटिंग में, क्योंकि उसमें कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा थे, बायोमेट्रिक हुई थी और सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें उसमें हुई थी। अब जो गाइडलाइंस आई हैं वो इसी तरीके की हैं। तो एग्ज़ाम सेंटर्स जो हैं, अब ये नहीं है कि एक दिन एग्ज़ाम हुआ, क्योंकि सारे सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम एक साथ होता है, तो ये हो गया जाता था कि दो दिन में एग्ज़ाम निपट जाता था। अब अगर तीन चार दिन के लिए सेंटर्स लिए जाएंगे तो ऑब्वियसली सेंटर्स के पास सूचना पहुंचानी बहुत ज़रूरी है, सेंटर्स के पास सारी चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है। और आपको पता है अब जनवरी से में बच्चों के प्रैक्टिकल्स भी शुरू हो जाते हैं, टेंथ ट्वेल्थ वाले बच्चों के। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे लग रहा है कि ये एग्ज़ाम शायद बोर्ड एग्ज़ाम, क्योंकि इवेल्युएशन और बोर्ड एग्ज़ाम के बीच में जो समय होता है उसमें ये तीन चार दिन में इस पेपर को निपटा लिया जाएगा। मतलब चांसेस जो हैं मुझे लगता है ज़्यादा कि बोर्ड के एग्ज़ाम के बाद होगा। हो सकता है कि ये जनवरी में भी हो जाए, जनवरी के चांसेस मुझे कम लग रहे हैं। मुझे यही है कि उन्होंने जो कहा है उपलब्धता ना होने के कारण, तो वो जो है एग्ज़ाम उसमें भी हो सकता, बोर्ड के एग्ज़ाम बाद जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो भाई जिन लोगों ने अभी तक अपनी किताबें कॉपियाँ उठाकर जो है वो टांड पर डाल दी थी और अपना जो है भूल गए थे कि हम T U T G T P G T के छात्र भी हैं यूपी के, तो अब उन्हें निकाल लो, धूल झाड़ लो और पढ़ लो, और जो है बाकी कुछ काम नहीं आएगा। ये वैकेंसी जो है अपना जी जान लगा दो, अपने आप को झोंक दो कि भाई ये तो हमें अब करना ही है, एक सीट अपने लिए। देखो भाई दौड़ में भागेंगे तो बहुत, लेकिन कामयाब वही होंगे जो लायक होंगे। तो लायक बनो और जो है कामयाबी फिर झक मार के तुम्हारे पीछे आएगी। तो लायक बनो। तो लायक बनने के लिए होता ये है कि भाई आप सही चीज़ पढ़िए, सही को जो है उसमें अपना प्रैक्टिस सही करिए, और इसके लिए अब आपके पास अभी भी समय है। फिर ये नहीं होगा कि एक आध महीना, आप देखो 2022 में जब फॉर्म आए थे ना, तो कुछ लोगों ने तब तैयारी इसलिए नहीं करी, फॉर्म भर दिया, अरे अभी क्या तैयारी करेंगे, अगस्त में पेपर हो जाएगा। चलो अगस्त में पेपर नहीं हुआ, दो महीने और खिसके, फिर ये शोर मच गया, अरे दिसंबर में, अरे आप क्या तैयारी करेंगे, अब दिसंबर में हो जाएगा। फिर खिसकते खिसकते, अरे आप क्या तैयारी करेंगे, इनका मन ही नहीं है एग्जाम करवाने का। तो don't give excuses to yourself, ठीक है, don't be a butt of joke, और तैयारी करो और लग के तैयारी करो। अब एग्जाम तुम्हारा होना ही है, इस ईयर नहीं है, 24 में नहीं होगा, मगर 25 में हो जाएगा। शुरुआत में ही आपको एग्जाम जो है वो देखने को मिल जाएगा। और ये कोई ऐसा नहीं है कि ऐसा ये एग्ज़ाम ही पहली बार 2-3 साल बाद हो रहा है, 2021 के एग्ज़ाम को छोड़ के सारे एग्ज़ाम्स ऐसे ही हुए हैं। तो इसीलिए अब आप लोग ये मान के चलिए कि अब 2025 में आपका एग्ज़ाम है और शुरू में ही आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो अक्टूबर तो चल ही रहा है और जो है 6 अक्टूबर है आज, तो इसमें अब आपके पास, आप खुद देखिए कि अब भी आपके पास समय है, आप अब भी बहुत बढ़िया तैयारी कर सकते हैं। मगर तैयारी करने के लिए आप अपने आप को सोचिए। अगर अभी भी कई जगह से तैयारी करते करते थक गए हैं तो भी जो है फिर से दोबारा से किताबें खोलिए और पढ़ना शुरू कीजिए। और अगर ये लग रहा है कि यार अभी तो तैयारी जो है कर तो लिए, एक ट्राई और देना चाहिए, तो एक ट्राई और करो। और जो लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं उनके लिए मैं आपको ये बताऊं कि हमारा जो ये बैच है ये वीडियो बैच है। अब लोग कहते हैं कि लाइव पढ़ा लो, भाई बात ये है, मैं आपको बिल्कुल एक्चुअली मैं ना, मेरे साथ एक दिक्कत ये है कि मैं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान हूँ, जो बोलना होता है वो बोलना होता है। मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ, इसका जो कोर्स है ना वो कम से कम जो ग्रामर का कोर्स है वो सात से आठ महीने लेता है, और जो लिटरेचर भी है ना वो कम से वो भी इतना ही समय लेता है अगर आप एक एक घंटा रोज़ पढ़ते हैं। हर इंसान की एक अपनी कैपेसिटी होती है, ऐसा पढ़ने की भी है समझने की भी। तो बात ये है कि ये अगर अब मैं कर भी दूँ स्टार्ट तो मैं, मुझे पता है कि मैं जस्टिस नहीं कर पाऊंगी लाइव में पढ़ाकर। हो सकता है बाद में भी कि डेट आ जाए तो मुझे स्टूडेंट्स को वीडियोज़ ही देने पड़े, तो वो चीज़ वो नहीं होती है। दूसरा, लाइव के मुकाबले वीडियो बैच कम पैसों का होता है। इसके अलावा इसमें वही चीज़ें हैं, हमारा सारा स्टूडेंट इसी में ही पड़ा हुआ है, इसी में ही सारा वीडियो, हमारे सभी स्टूडेंट्स के पास यही वीडियो बैच है और जिसमें जो क्लासेस हैं वो लाइव क्लासेस रिकॉर्ड होकर डल जाती हैं। लाइव क्लास हम मैं लाइव क्लास लेती हूँ, लाइव क्लास थोड़ी देर बाद अपलोड होती है और वो जो है वो लाइव में पड़ जाती है और वही वही क्लासेस का बैकअप जो है वो इसमें दिया गया है। और बहुत कायदे से लगा हुआ बैच है। सारे नोट्स, आपको कुछ बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको बस पढ़ना है। नोट्स सारे आपको इसमें मिलेंगे, सारी चीज़ आपको इसमें मिलेगी, सिर्फ पढ़ना। प्रैक्टिस पेपर भी आपके इसमें आएंगे, और क्या लोगे, प्रैक्टिस पेपर भी आएंगे, सारा प्रैक्टिस पेपर भी है, सारा मटेरियल जो है आपका ग्रामर हो, लिटरेचर हो, सब आपको इसमें मिलेगा। केवल और केवल आपको पढ़ाई करनी है। इसके अलावा जो लोग पढ़ चुके हैं वो हमारा एक प्रैक्टिस बैच है, एक्सक्लूसिव प्रैक्टिस बैच करके, उसमें जैसे ही डेट डिक्लेरेशन का अब जैसे ये आया है, थोड़ा सा और हो जाए तो मुझे मैं उसमें लाइव क्लासेस भी स्टार्ट करूंगी। इसके अलावा मुझे पीजीटी का भी स्टार्ट करना है, मतलब पीजीटी का प्रैक्टिस बैच, और कुछ नहीं, ठीक है जी। क्योंकि एक सिंपल सी बात यह है कि अगर आपको कोई ये कहे कि हम अभी अक्टूबर में बैच स्टार्ट करेंगे या नवंबर में बैच स्टार्ट करेंगे और पेपर दो ढाई महीने में आ जाए, तो फिर वो आपको वीडियोज ही देंगे। आप पैसा लाइव का दोगे लेकिन मिलेंगे आपको वीडियोज ही। नहीं तो भैया वही है कि आप क्लासेस, आपकी लाइव क्लासेस छः छः सात सात घंटे चलेंगे और वो किसी के भी बस के, किसी टीचर के बस के लगातार छः घंटे सात घंटे पढ़ाना नहीं और ना स्टूडेंट के बस के। स्टूडेंट अपना ब्रेक लेके लाइब्रेरी में बैठ के जब पढ़ते हैं तो वही होता है कि ये दो घंटे एक क्लास ली, फिर पंद्रह मिनट का ब्रेक लिया, फिर पढ़ लिया, इस तरीके से होता है। तो दिमाग सुन्न हो जाता है। हर किसी की अपनी कैपेसिटी होती है और मुझे लगता है कि दिमाग को ज़रूरत से ज़्यादा भी फीड, कहते हैं ना, ओवर ईटिंग जो है वो हर चीज़, ओवर फीडिंग हर चीज़ की बुरी है। तो यही मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी। मेरा ये बैच जो है, तो जिनको लगता है कि हम इस बैच को ख़रीदना चाहेंगे, और अभी क्योंकि अब आ गया है तो अब पेपर तो होना ही है, अगर अब भी जो है तैयारी नहीं करी है तो कर लो तैयारी, ठीक है। This is for you, आप तैयारी करो, हम आपके साथ हैं। और जो लोग, भाई मेरा काम तो ये है कि भाई आपके पास अगर कम समय में, जैसे कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई हमारे पास, हमें नहीं पता क्या चीज़ पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, तो भाई पेपर वेपर सब आपको मिलेगा। और बहुत ही देखो भाई, मेरी क्वालिटी के हिसाब से वो पैसे कुछ नहीं है। बहुत लोगों को बहुत सारे पैसे लगते हैं, लेकिन जब पढ़ते हैं तो पता चल जाता है क्वालिटी के हिसाब से पैसा कुछ भी नहीं है। तो भैया जिसको क्वालिटी चाहिए और वह वो बात है भाई, सबकी अपनी अपनी कंडीशंस होती हैं, तो जो लोग अपने आप तैयारी करना चाहते हैं वो अपने आप तैयारी करें। आज हमारा जो है वो जो टॉपिक है वो मैंने रोमांटिक एज ले रखा है। विलियम वर्ड्सवर्थ के questions, William Wordsworth, Keats, Shelley, Coleridge ये ले रही थी। हंड्रेड क्वेश्चंस करीब हैं और हंड्रेड क्वेश्चंस में मैं आप लोगों को जो करवा रही थी उसमें से मैंने ट्वेंटी क्वेश्चंस करीब करवा दिए थे और अब जो है आगे के ट्वेंटी वन से क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करवाऊंगी। तो चलिए क्वेश्चंस का जवाब देते चलिए।
If winter comes can spring be far behind, ये लाइन जो है वो कौन से वर्क uh, की है? If winter comes can spring be far behind. वैसे भी मेरी बहुत अच्छी, मुझे मेरी पसंदीदा लाइंस में से एक है कि विंटर कम्स, कि अगर आज दुख है तो क्या कल सुख नहीं होगा? तो आज जो है अगर परेशानी है तो कल खुशियां भी होंगी। तो ये किसकी लाइन है? ये शैले की poem ode to the west wind की लाइन है, that it if winter comes can spring be far behind, that is ode to the west wind. Which of the following book influence Shelley most? Shelley किस बुक से सबसे ज़्यादा प्रभावित थे? तो शैले जो प्रभावित थे वो प्रभावित थे वो आ, विलियम गॉडविन की पॉलिटिकल जस्टिस से, विलियम गॉडविन की, क्योंकि शैले खुद भी जो है एक जो है he believed in anarchy, he did not believe in the concept of marriage and उनको ये लगता था कि वो उनके आइडियल जो है वो गॉडविन थे, तो वो पॉलिटिकल जस्टिस से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और इसी बुक का प्रभाव उनकी शुरुआती पोएम्स में देखने को भी मिलता है। Shelley's O World, O Life, O Time is a lyric, sonnet, ode, elegy. ये जो पोएम है इसमें ओ वर्ल्ड और इसमें जो दिखाया गया है कि लाइफ की फ्यूटिलिटी को दिखाया गया है। O world, O life, O time is a, that is a lyric, it's a lyric. I fall upon the thorns of life, I bleed. आप देख रहे हैं मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा हुआ है, ये कहाँ से ली गई है line? I fall upon the thorns of life I bleed. ये शैले की ode to the west wind की लाइन है, जिसमें वो कह रहे हैं कि ओ वेस्ट विंड, तुम जो है प्रिजर्वर भी हो, you are the preserver and destroyer, take me with you, मुझे अपने साथ ले चलो, क्योंकि I fall upon the thorns of life. यहाँ पर मेटाफर यूज किया गया है, लाइफ uh, के परेशानियों को थॉर्न्स से कंपेयर करा गया है और कह रहा है कि और when a person is feeling hurt, तो ये जो है इसमें दिखाया गया है और ये वो वेस्ट विंड से प्रे कर रहे हैं कि टेक मी विद यू, मेरे को अपने साथ लेके चलो। Ode to the west wind. Our birth is but a sleep and forgetting, in which poem does the expression occur? ये सबको पता है कि ये लाइन कहाँ से ली गई है। ये लाइन जो है वो विलियम वर्ड्सवर्थ, विलियम वर्ड्सवर्थ जिन्हें वर्शिपर ऑफ नेचर कहा जाता है, हार्बिंजर ऑफ नेचर कहा जाता है, और उन्होंने जो है who treated nature as mother, teacher, beloved, and he uh, he felt that there is a divine presence in each and every object of nature. तो ये जो है our birth is but a sleep and forgetting, ये line ode on intimations of immortality से लिया गया है, वर्ड्सवर्थ।
When did the French Revolution begin? French Revolution शुरू की शुरुआत हुई थी 1789 में। ठीक है जी, 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन की शुरुआत हुई थी। ये जो फ्रेंच रेवोल्यूशन है, it was not only in the field of politics, it was a germ that gave birth to revolutionaries. और 1798 में आया था लिरिकल बैलेड्स, जिसने शुरुआत करी थी रोमांटिक एज की। लिरिकल बैलेड 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था। From whom did the English romantic poet get the idea of return to nature? Rousseau, Godwin, Cobbett, none. तो ये भी आप सबको पता है, रिटर्न टू नेचर का जो कॉन्सेप्ट दिया था वो रूसो ने दिया था। That was given by Rousseau, that is Rousseau. Who gave a separate life and soul to nature? किसने separate life and soul, nature को, नेचर को एक लिविंग बीइंग के रूप में जिसने जिया है वो विलियम वर्ड्सवर्थ है। The answer is A, William Wordsworth. Wordsworth made nature, Wordsworth ने नेचर को किस रूप में देखा है? वर्ड्सवर्थ ने नेचर को ह्यूमन बीइंग के सभी रूप में देखा है, टीचर के रूप में भी, मदर के रूप में भी, बिलवड के रूप में भी, लेकिन ज़्यादातर उन्होंने टीचर के रूप में देखा। वो आपके लाइन है ना, one impulse from a vernal wood may teach you more of man than all the sages can. ये आपका टेबल्स टर्न की लाइन है। One impulse from a vernal wood may teach you more of the man, of more evil and of good than all the sages can. और ये लाइन किसकी है? यहाँ पर उन्होंने अपने दोस्त मैथ्यू को कह रहे हैं कि छोड़ो ये पढ़ाई वढ़ाई और जो है क्या करो, तुम नेचर में जाओ, let nature be your teacher. That's Wordsworth. Wordsworth की डेथ कब हुई थी? ये एक ऐसा क्वेश्चन है, ऐसा ही को, कोई ही व्यक्ति होगा जिसे नहीं पता होगा। And after Wordsworth, Tennyson became the poet laureate, and that is 1850, 1850। Which bird was killed in the Rime of the Ancient Mariner? ये एक बैलेड है और इसमें जो कहानी जो है वो सुनाई गई है, जो बर्ड मार दिया जाता है और उसको लटका के गले में घूमना पड़ता है, that was, that was albatross, that is a albatross. Where did Samuel Coleridge die? Samuel Coleridge की डेथ कहाँ हुई थी? सैमुअल कॉलरिज जिसे आ, जो है कहा जाता है कि आ, जिन्होंने कहा था I have a smack of Hamlet in me, कि मेरे अंदर खुद कुछ हैमलेट का वो है, और, और वो जो है एक, अ, जो है उनको, अ, ये भी कहा जाता था आर्क एंजल लिटिल जो है, अ, उनको, अ, कहा जाता था कि, अ, डेविलिश, अ, आर्क एंजल जो है उनको बोला जाता था। और, अ, सैमुअल कॉलरिज जो है वो उनकी डेथ हुई थी हाईगेट में। Which college did Samuel Coleridge attend? Samuel Coleridge जो जाने जाते हैं, एक्चुअली सैमुअल कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ का जो दोस्ती हुई उसके बाद दोनों ने मिलकर लिरिकल बैलेड्स निकाला। सैमुअल कॉलरिज जाने जाते हैं टू मेक, अ, जो बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी को ऑर्डिनरी बनाने वाले, और विलियम वर्ड्सवर्थ ऑर्डिनरी को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनाने वाले। तो वो सुपर नेचुरल को ऐसे प्रेजेंट करते हैं जैसे कि वो बहुत नेचुरल हो, बहुत सिंपल हो। विलिंग सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ भी इन्हीं का दिया हुआ कॉन्सेप्ट है जो इन्होंने बायोग्राफिया लिटरेरिया में दिया है। तो इन्होंने जो है जो, अ, सैमुअल कॉलरिज ने जो कॉलेज अटेंड करा था that was Jesus College. Which poem was written by Samuel Coleridge after his sister's death in? और ये जो है इनमें से कोई भी जो कोई आंसर है वो सही नहीं है इसमें, एक्चुअली इनमें से कोई भी आंसर इसका सही नहीं था। ये इसका आंसर ये था, ये मैं इसका ये इनमें से कोई भी नहीं है, दैट इज नन, इनमें से कोई नहीं है। इसका आंसर ये था on receiving an account that his only sister was inevitable. ये पोएम उन्होंने लिखी थी on receiving an account that his only sister's death was inevitable. ये उनकी, अ, स्टेप सिस्टर थी एन, तो उन्होंने ये पोएम जो है अपनी स्टेप सिस्टर की डेथ पर लिखी। इनमें से कोई भी नहीं है, ये है on receiving an account that his only sister's death was inevitable. आप अगर इस क्वेश्चन को वैसे देखोगे कहीं पे तो कहीं पर आपको इसका आंसर मोनोडी दिखेगा, कहीं पर जेपोइला दिखेगा, लेकिन या डेस्पेयर भी दिख सकता है, लेकिन इनमें से कोई भी आंसर नहीं है। जो करेक्ट आंसर है वो ये है कि इसमें on receiving an account that his only sister's death was inevitable. Which periodical was published by Samuel Coleridge? Samuel Coleridge के द्वारा जो पीरियोडिकल पब्लिश किया गया था उसका नाम था द वॉचमैन। वॉचमैन के टेन जो है वो नंबर आए थे, उसके बाद वो बंद हो गया था। ये ज़्यादा खुद ही इन्होंने पब्लिश किया था, तो पीरियोडिकल था और ये एक पॉलिटिकल पीरियोडिकल था।
Which magazine was edited by Samuel Coleridge with Sa-, uh, Sarah in 1809? तो जो मैगजीन एडिट करी गई है, the friend, the neighbour, family, none, उस, uh, uh, आपने पढ़ा भी होगा इसका, that is the Friend. Water water everywhere, not any drop to drink, ये लाइन कहाँ से ली गई है? अगर आप ये देखें तो ये एलिट्रेशन का जो है एग्जाम्पल के रूप में भी आया था और ये लिया गया था the rime of the ancient mariner, जो कि एक बैलेड है। Shelley was one of the inheritors of unfulfilled renown. He died at the age of. तो भाई मैं आपको इसके पहले एक बात ये बताना चाहूँगी कि जो शेले हैं, ये लाइन शेले ने कीट्स के लिए बोली है। ये लाइन जो है वो शेले ने कीट्स के लिए बोली है कि he was the inheritor of the unknown. लेकिन ऐसे जो पोएट्स हैं जो बहुत, अ, जल्दी जिनकी डेथ हुई, ये पहले मैं आपको इसके बारे में बता दूं कि ये है 29 की एज में जो poets, uh, the, the inheritors of the unfulfilled renown, ये जो लाइन है शेले ने कीट्स के लिए बोली है, लेकिन शेले, कीट्स और बायरन ये तीनों ही लोग जो हैं वो बहुत जल्दी उनकी डेथ जो है वो हुई है, बहुत जल्दी तीनों की डेथ जो है वो हुई है और उनको जो है inheritor of the unfulfilled renown कहा जा सकता है। How many cantos are there in Shelley's the Revolt of Islam? Revolt of Islam Shelley की पोयम है जो लाओन एंड सिथना के नाम से पहले, अ, जो है उसका पहले टाइटल लाओन एंड सिथना था और उसमें 12 कैंटोज हैं। कैंटोज जो होते हैं एक लंबी पोयम को हम डिवाइड करते हैं cantos wise. How many acts are there in Shelley's lyrical drama Prometheus Unbound? Prometheus Unbound जो है वो उसमें है आपकी एक लिरिकल ड्रामा है, that is a lyrical drama. ये एक लिरिकल ड्रामा है, it is in 4 acts. It's a lyrical drama in 4 acts. How many acts are there in Shelley's lyrical drama The Cenci? जो ये चेंची है ये एक ट्रेजेडी है, ये एक ट्रेजेडी है चेंची, और ये है 5 acts. It is in 5 acts. Cenci में 5 एक्ट्स हैं। How many acts are there in Shelley's lyrical play Oedipus Tyrannus? Oedipus Tyrannus और द स्वेलफुट, ये इसका सबटाइटल है, इडिपस टायरनस और Swellfoot the tyrant, Swellfoot the tyrant, a tragedy in 2 acts. ये जो है अ ट्रेजेडी इन 2 एक्ट्स है, 2 एक्ट्स की ट्रेजेडी है ये।
How many parts are there in Shelley's The Sensitive Plant? Sensitive mimosa नाम के प्लांट की कहानी जो है वो बताई हुई है उसमें उन्होंने सेंसिटिव प्लांट में, और इसमें जो है थ्री पार्ट्स हैं, three parts and conclusion. There are three parts in the poem The Sensitive Plant. तो आज इतने ही क्वेश्चन थे, बाकी के अब एक स्वीप में उसको भी खत्म करूंगी जो इसके बचे हुए क्वेश्चन है। देयर आर हंड्रेड क्वेश्चन, तो I will complete all the questions. ठीक है जी, तो वो कल कंप्लीट करूंगी। और फिर मैं आप लोगों से एक यही चीज़ कहूंगी कि पढ़िए, ध्यान दीजिए पढ़ाई पर, और अगर अभी तक नहीं दे रहे हैं तो दीजिए।